ओम जय श्री हरि विष्णु। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों के बारे में। देखिए, अधिक मास में वैसे तो बहुत से भक्त हैं जो कि पूरे अधिक मास का ही व्रत धारण करते हैं या फिर पूरे अधिक मास में प्रतिदिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करते हैं। बहुत से भक्त हैं जो कि प्रतिदिन दान करते हैं या दीप दान करते हैं, मतलब कई ऐसे नियम हैं जो कि इस अधिक मास में लिए जा सकते हैं। इसके बारे में हमारी बात पहले हो चुकी है। मतलब अधिक मास में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ये जानकारी मैं आपको अधिक मास के प्रारंभ होने से पहले ही दे चुकी हूँ। लेकिन अगर मान लीजिए कि आपने उन नियमों का पालन पूरे अधिक मास में नहीं किया है, किसी भी कारणवश मान लीजिए कि आपने पूरे अधिक मास में कोई भी नियम नहीं लिया है, तो ऐसे में अगर आप चाहें तो अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों में आप कुछ नियमों का पालन करके, मतलब अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी नियम का पालन करके और इस अधिक मास का संपूर्ण फल आप पा सकते हैं। और आज की वीडियो में इसी बारे में मैं आपसे सारी जानकारी शेयर करने वाली हूँ कि अधिक मास के अंतिम दिन कब से प्रारंभ हो रहे हैं, मतलब अंतिम पाँच दिन कब से कब तक रहेंगे, कौन-कौन से नियम का पालन आप कर सकते हैं। अगर आप व्रत धारण करना चाहते हैं, जैसे कि अगर आप पूरे अधिक मास में व्रत नहीं कर पाए हैं, अंतिम पाँच दिनों में अगर आप व्रत करना चाहते हैं तो व्रत के क्या नियम होते हैं, पूजा किस प्रकार से आपको करनी चाहिए, दान किस प्रकार से आप करेंगे, दीप दान आपको कब और कैसे करना है और अधिक मास में कौन सा उपाय विशेष रूप से आप करें जिससे कि अधिक मास का संपूर्ण फल आपको प्राप्त हो। तो संपूर्ण जानकारी अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों से संबंधित आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए। अच्छी लगे वीडियो तो लाइक भी ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि अधिक मास के अंतिम पाँच दिन कब से प्रारंभ होंगे और कब समाप्त होंगे। तो देखिए, अधिक मास के जो अंतिम पाँच दिन होते हैं Ekadashi से प्रारंभ होते हैं, मतलब अधिक मास के कृष्ण पक्ष की Ekadashi से प्रारंभ होकर और अमावस्या तक पाँच दिन ये गिने जाते हैं। तो अधिक मास की जो Ekadashi है बारह अगस्त को है और अमावस्या है सोलह अगस्त को। तो बारह से लेकर और सोलह अगस्त तक के जो ये पाँच दिन हैं, इन पाँच दिनों को अंतिम पाँच दिन अधिक मास का गिना जाएगा। जैसे कि बारह अगस्त, तेरह अगस्त, चौदह अगस्त, पंद्रह अगस्त और सोलह अगस्त। तो ये पाँच दिन हो गए। पाँच दिन में आप विशेष रूप से कोई भी नियम ले सकते हैं। जैसे कि अगर आप व्रत धारण करना चाहते हैं, पूरे अधिक मास में व्रत नहीं कर पाए हैं, तो इन विशेष दिनों में Ekadashi से लेकर और अमावस्या तक आप व्रत धारण कर सकते हैं पूरे पाँच दिनों का। और मान लीजिए कि आप व्रत नहीं कर पाते हैं तो ऐसे में आप चाहें तो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने का नियम ले सकते हैं, या प्रतिदिन आप चाहें तो भगवान श्री हरि विष्णु के किसी भी मंत्र के जप करने का नियम ले सकते हैं। किसी मंदिर में या किसी वृक्ष के नीचे दीपदान का नियम ले सकते हैं। आप चाहें तो 33 दीपदान का नियम भी ले सकते हैं, जैसे कि इस पाँच दिन के भीतर ही आप पूरे 33 दीपदान करेंगे मंदिर में या फिर अपने घर में या फिर तुलसी के पास, अलग-अलग देव वृक्षों के पास। इस प्रकार से आप चाहें तो 33 दीपदान का नियम इन पाँच दिनों में ही पूरा कर सकते हैं। और इसके अलावा भी बहुत सारे नियम हैं, लेकिन सबसे पहले व्रत की विधि के बारे में बात करते हैं। अगर आप में से कोई भी व्रत धारण करना चाहता है अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों का, तो नियम क्या होगा? देखिए, अगर आप व्रत धारण करना चाहते हैं अंतिम पाँच दिनों का, तो Ekadashi से आपका व्रत प्रारंभ होगा। और Ekadashi मतलब जो 12 अगस्त को परमा Ekadashi है, उसी दिन से शनिवार से आपका व्रत प्रारंभ हो जाएगा। पहला व्रत होगा उस दिन। तो जिस दिन आप व्रत शुरू करेंगे उस दिन सुबह जल्दी उठेंगे, मतलब ब्रह्म मुहूर्त में ही उठकर स्नान करना है आपको। सुबह तीन से साढ़े चार के बीच में आप स्नान कर सकते हैं। जल्दी उठ जाइए, नित्य कर्मों से निवृत्त हो जाइए, फिर स्नान कर लीजिए। वैसे तो कहा जाता है कि इन अंतिम पाँच दिनों में आप चाहें तो किसी तीर्थ स्थान में जाकर वास कर सकते हैं या फिर स्नान कर सकते हैं, लेकिन देखिए सबके लिए ऐसा नहीं हो पाता है। तो हम अपनी पॉसिबिलिटीज़ के अकॉर्डिंग जो भी हमारे अनुसार हम कर पाते हैं उसके अनुसार हम नियम लेते हैं। तो आप अपने घर में भी किसी पवित्र नदी का जल मिलाकर या फिर गंगा जी का जल मिलाकर गंगा जल मिश्रित जल से आप स्नान कर सकते हैं सुबह ब्रह्म मुहूर्त में। फिर उसके बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके आप चाहें तो उसी समय भगवान सूर्यदेव को जल दे सकते हैं या फिर सूर्योदय होने के बाद भी जल दे सकते हैं। इस बीच में आप भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना कर लीजिए। जैसे आपके पास विग्रह है भगवान श्री हरि विष्णु का, शालिग्राम जी हो या फिर कोई भी स्वरूप भगवान का हो जिनकी आप पूजा करते हो, उन श्री विग्रह का आपको अभिषेक करना है। किसी भी चीज़ से आप अभिषेक कर सकते हैं, पंचामृत से या फिर शुद्ध जल से, जो भी आपके पास उपलब्ध हो। अच्छा, एक विशेष नियम भी लिया जाता है, जैसे कि इस अधिक मास में अगर भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक पंचामृत से किया जाता है तो इसका विशेष फल प्राप्त होता है। आप चाहें तो इन पाँच दिनों में पंचामृत से अभिषेक करने का नियम ले सकते हैं। तो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर और स्नान करके पंचामृत से भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक कर सकते हैं। अच्छा, एक और जानकारी दे दूं मैं आपको। अधिक मास जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भगवान श्री विष्णु को समर्पित होता है, लेकिन इस विशेष समय में श्री कृष्ण भगवान की पूजा और राधा रानी की पूजा विशेष रूप से की जाती है और भगवान श्री हरि विष्णु के शालिग्राम स्वरूप की जो पूजा होती है वो भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। इन पाँच दिनों में शालिग्राम पर अगर आप तुलसी अर्पित करते हैं, प्रतिदिन तुलसी अर्पित करते हैं, तो इसका फल कोटि गुना बताया गया है। तो आप इन पाँच दिनों में इस प्रकार का भी नियम ले सकते हैं कि मैं हर रोज आपके चरणों में तुलसी अर्पित करूंगा या करूंगी। तो शालिग्राम जी हो, भगवान लड्डू गोपाल जी हो या भगवान श्री विष्णु का कोई भी स्वरूप हो, आप वहां पर तुलसी का पत्ता अर्पित कर सकते हैं नियम पूर्वक। जैसे कि वैसे तो तुलसी हमेशा ही हम अर्पित करते हैं जब घर में भगवान श्री विष्णु की मूर्ति है तो, लेकिन एक विशेष नियम से संकल्पित तौर पर जब हम कोई काम करते हैं तो उसका फल हमें बहुत मिलता है।
तो आप क्या कर लीजिए, पहले दिन ही जब आप स्नान करते हैं तो उसी समय आपको संकल्प लेना है कि मैं प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करके और भगवान श्री विष्णु की पूजा करूंगा या करूंगी। और अगर आप व्रत धारण करते हैं तो व्रत का संकल्प ले लीजिए। इस बीच में जितने भी नियम आप पालन करना चाहते हैं, जैसे कि दान करना चाहते हैं, दीप दान करना चाहते हैं, या फिर आप तुलसी अर्पित करना चाहते हैं, कोई विशेष मंत्र जप करना चाहते हैं इन पाँच दिनों में, तो संकल्प के साथ शुरू कीजिए। जैसे कि आप वैसे भी करते होंगे, लेकिन इस समय में संकल्प ले लीजिए कि आप इतनी संख्या में इन पाँच दिनों में कोई भी मंत्र जप कर सकते हैं या फिर कोई भी पाठ कर सकते हैं, या आप चाहें तो तुलसी के पत्ते प्रतिदिन अर्पित करना चाहता हूं, इस प्रकार से संकल्प के साथ शुरू कर सकते हैं। अंतिम दिन समापन किया जाएगा, वो मैं आपको विधि बताती हूँ अभी, लेकिन नियम अगर संकल्प के साथ हम शुरू करते हैं तो उसका फल बहुत अधिक प्राप्त होता है। तो आप जो भी शुभ कार्य इन दिनों में करना चाहते हैं निश्चित कर लीजिए और फिर संकल्प के साथ आप शुरू कीजिए। पूरे पाँच दिनों तक नियम पूर्वक सारे संकल्प का पालन कीजिए। अच्छा, व्रत धारण करते हैं तो ब्रह्मचर्य का पालन करना अत्यंत आवश्यक होगा। और अब बात करें कि भोजन किस चीज़ का आपको करना है, मतलब खाने में आप क्या ले सकते हैं अगर आप व्रत करते हैं तो। देखिए, अगर आप अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों का व्रत धारण करते हैं तो वैसे तो शास्त्र कहते हैं कि आपको पूरी तरह से फलाहारी रूप से, मतलब सिर्फ फल खाकर ही और आपको ये व्रत धारण करना चाहिए, लेकिन अब ऐसा भी सबके लिए संभव नहीं हो पाता है। तो आप क्या करेंगे, आप चाहें तो एक समय फलाहार कर लीजिए और एक समय भोजन कर सकते हैं। शुद्ध और सात्विक बिना लहसुन प्याज का भोजन आप चाहें तो कर सकते हैं। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि जैसे कि नवरात्रि में हम करते हैं, दिन में फलाहार करते हैं, फिर शाम के समय आप चाहें तो सेंधा नमक का बना हुआ फलाहारी भोजन कर सकते हैं, जिसमें कि कुट्टू सिंघाड़े के आटे वगैरह होते हैं, आप उनका प्रयोग भी कर सकते हैं। तो ये पूरी तरह से फलाहारी ही हो जाएगा, जैसे कि हम नवरात्रि में करते हैं उसी प्रकार से ये पूरी तरह से फलाहारी होगा। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो शाम को नॉर्मल भोजन भी कर सकते हैं, बस उसमें लहसुन प्याज ना हो और बैंगन, मूली, गाजर ये सब चीज़ें तो हम वैसे भी नहीं लेते हैं अधिक मास में, तो आप इन चीज़ों का भी ध्यान रखिएगा। तो देखिए, अगर आप व्रत कर रहे हैं तो दिन में फलाहार करेंगे। अब बहुत से भक्तों का प्रश्न होगा कि क्या हम दिन में कई बार फलाहार कर सकते हैं। देखिए, कई बार मतलब बार बार मुंह जूठा नहीं करना चाहिए, लेकिन आप ऐसा कर सकते हैं कि दिन में एक दो बार आप फलाहार कर लीजिए, फिर शाम को संध्या काल से पहले, मतलब सूर्यास्त होने से पहले आप भोजन कर सकते हैं, या फिर चाहें तो आप तारों को देखकर भी भोजन कर सकते हैं। ये दोनों ही नियम हैं, अपने हिसाब से लिए जाते हैं, जैसी भी आपकी इच्छा हो। अब देखिए, अगर आप अधिक मास का व्रत धारण करते हैं तो कुछ चीज़ें आपके लिए बहुत ज़रूरी हो जाती हैं, जैसे कि सुबह और शाम दोनों समय भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना आपको करनी है। जितना हो सके भगवान श्री विष्णु के नाम का मंत्र का स्मरण करते रहिए। घर के आसपास कोई मंदिर है तो वहाँ दीपदान आपको ज़रूर करना चाहिए जाकर। कोई देव वृक्ष है आपके घर के आसपास, जैसे कि पीपल का वृक्ष, तो रविवार को छोड़कर बाकी के दिन पीपल के वृक्ष में जाकर आप दीपदान कर सकते हैं, जल अर्पित कर सकते हैं। और केला हो या आंवला हो तो वहां पर भी जाकर आप दीपदान कर सकते हैं। बिल्व वृक्ष के पास भी आप दीपदान कर सकते हैं। मतलब दीपदान अधिक से अधिक इस समय में आपको करना है। और हाँ, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, किसी के भी बारे में गलत शब्द का प्रयोग नहीं करना है, निंदा नहीं करना है, क्रोध बिल्कुल भी नहीं करना है आपको, चोरी नहीं करनी और ना ही आपको झूठ बोलना है।
मतलब अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो इन पाँच दिनों में आपको संपूर्ण फल चाहिए अधिक मास का, तो आप अपना पूरा ध्यान अपने ऊपर और अपने ईश्वर के ऊपर केंद्रित रखिए। ज़्यादा से ज़्यादा नाम जप कीजिए और भगवान का भजन कीर्तन करते हुए, पुराणों का पाठ करते हुए समय व्यतीत कीजिए। और हाँ, दान आपको प्रतिदिन करना है। कोई भी वस्तु आप प्रतिदिन दान करने का नियम भी जरूर लीजिए। जैसे कि स्नान करते हैं, पूजा कर लेते हैं, उसके बाद अपने फलाहार करने से पहले कोई वस्तु दान के लिए निकालकर उसी के बाद आपको फलाहार करना है। आप चाहें तो अन्न का दान कर सकते हैं, धन का दान कर सकते हैं, कोई भी वस्तु, फल या सब्जी, मिठाई इत्यादि कोई भी वस्तु दान कर सकते हैं। एक ही चीज़ आप चाहें तो प्रतिदिन भी दान कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप अनाज का दान ही प्रतिदिन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, जैसी भी आपकी इच्छा हो, लेकिन दान आपके लिए अत्यंत आवश्यक है। वैसे जो लोग व्रत नहीं कर रहे हैं उनके लिए भी कहना चाहूँगी, अगर आपने पूरे अधिक मास में दान नहीं किया है तो ये पाँच दिन जो आपको प्राप्त हो रहे हैं आपके लिए वरदान की तरह है। इन पाँच दिनों में प्रयास कीजिए प्रतिदिन दान करने का, मतलब हर रोज कोई ना कोई वस्तु दान करें, इस प्रकार का नियम आप ले सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया, बिल्कुल अपनी सामर्थ्य में, अपने बजट में रहकर आप दान कर सकते हैं, जो भी आपकी इच्छा हो। आप एक रुपये का भी दान करते हैं तो वो भी दान में गिना जाएगा, अगर आप किसी ज़रूरतमंद को उसकी ज़रूरत के लिए देते हैं तो, या फिर किसी मंदिर में दान करते हैं तो। मतलब जहाँ भी आप दान करते हैं, ध्यान रखिए सुपात्र को ही दान कीजिए, कहीं भी ऐसे ही दान नहीं किया जाता है। और जो लोग व्रत नहीं कर पाते हैं, आप चाहें तो हर रोज ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने का नियम ले सकते हैं। कोई भी पाठ प्रतिदिन आप करें, इस प्रकार का नियम ले सकते हैं। दीपदान मंदिरों में जाकर आप करना चाहें, मतलब घर के आसपास जितने भी मंदिर हैं आप सभी मंदिरों में दीपदान कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो प्रतिदिन किसी को भोजन कराने का नियम भी ले सकते हैं। और अब देखिए, भोजन आप किसी को भी करा सकते हैं, चाहे तो पक्षियों के निमित्त अगर आप अपने भोजन करने से पहले कुछ दाना रख देते हैं, जल रख देते हैं, तो ये भी पक्षियों के लिए आपने अपने भोजन से पहले दाना अगर निकाल दिया है तो ये भोजन कराने जितना ही आपको पुण्य मिलता है। चींटियों को अगर आप इसी समय में, मतलब अधिक मास के पाँच दिनों में अपने भोजन करने से पहले दाना डाल देते हैं, शक्कर आटा डाल देते हैं, तो ये भी आपके भोजन कराने के नियम में ही गिना जाएगा। इसके साथ ही आप चाहें तो गौ माता को अपने भोजन करने से पहले भोजन करा सकते हैं, या फिर किसी गरीब को, किसी ज़रूरतमंद को, किसी ब्राह्मण को। ये पूरी तरह से आपकी अपनी इच्छा पर निर्भर करता है कि आप कितने लोगों को किस प्रकार से भोजन दे पाते हैं। आप इस प्रकार का भी नियम ले सकते हैं कि इन पाँच दिनों में प्रतिदिन शिवलिंग पर पंचामृत अर्पित करेंगे, या कोई संख्या निर्धारित कर लीजिए, इतनी संख्या में बिल्वपत्र भगवान शिव को अर्पित करेंगे, क्योंकि अधिक मास का जो समय होता है वैसे तो भगवान श्री हरिविष्णु को समर्पित होता है, लेकिन अधिक मास सावन में आया है तो अगर आप भगवान श्री हरिविष्णु के साथ भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं तो दुगना फल आपको प्राप्त होगा। इसलिए इस अधिक मास में भगवान शिव की पूजा विशेष रूप से करने का भी नियम आप ले सकते हैं। और हाँ, अधिक मास में सबसे ज़रूरी होता है तुलसी का पूजन करना। तो तुलसी पूजा की विधि मैंने आपको अधिक मास से पहले ही बता दी थी किस प्रकार से आपको अधिक मास में तुलसी की पूजा करनी चाहिए। लेकिन अगर आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो हो सके तो उस वीडियो को देखिए, उसमें पूरी डिटेल में जानकारी है। लेकिन यहाँ मैं आपको बता दूँ, प्रतिदिन तुलसी में दूध अर्पित करना चाहिए, ऐसा नियम शास्त्रों में बताया गया है। कार्तिक मास में और वैशाख मास में और इसी के साथ अधिक मास, मतलब जो भी भगवान विष्णु को प्रिय होते हैं महीने, उन महीनों में तुलसी की पूजा भी विशेष हो जाती है, स्पेशल हो जाती है। तो आपको क्या करना है, तुलसी को जो आप जल अर्पित करते हैं उसमें एक या दो बूंद या फिर आधा चम्मच दूध डाल दीजिए, कच्चा दूध, और भगवान श्री विष्णु की पूजा करने के बाद ये जल तुलसी में अर्पित कीजिए। और हल्दी प्रतिदिन आपको तुलसी में ज़रूर अर्पित करना है। धूप, दीप, पुष्प इत्यादि जो भी आपके पास उपलब्ध हैं उन सामग्रियों से तुलसी की विधि विधान से पूजा कीजिए और मंत्रों का जप कीजिए। इस समय में भगवान श्री विष्णु के मंत्र का जप अगर आप तुलसी के पास बैठकर करते हैं या फिर तुलसी की माला से करते हैं तो शास्त्रों के अनुसार इस पुण्य फल का वर्णन ब्रह्मा स्वयं भी करने में असमर्थ हो जाते हैं। मतलब हर प्रकार की जो आपकी मन की इच्छा होती है वो तो पूरी होती ही है, इसके साथ ही जो आपके संचित पुण्य कर्म हैं वो बहुत अधिक संख्या में बढ़ जाते हैं। तो आवश्यक है इस समय में धर्म की वृद्धि कीजिए, पुण्य को संचित कीजिए। तो तुलसी की पूजा भगवान श्री विष्णु की पूजा से पहले भी कर सकते हैं, बाद में भी कर सकते हैं। सुबह अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं उस समय आप भगवान श्री विष्णु की पूजा कर रहे हैं तो सुबह भी दीपदान कर सकते हैं, शाम को भी दीपदान कर सकते हैं। तो देखिए, नियम आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो आपकी सामर्थ्य में हो, इसमें से कोई से भी नियम का पालन आप कर सकते हैं। और अगर आप व्रत करते हैं या फिर कोई भी नियम लेते हैं तो अमावस्या तिथि के दिन इस व्रत का या नियम का उद्यापन होता है। तो जो भी आप नियम लेते हैं उस नियम को आप उस दिन जब विश्राम देते हैं तो भगवान श्री विष्णु को समर्पित करते हैं कि आपकी कृपा से मैंने अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों का व्रत लिया था या फिर कोई भी नियम लिया है तो उसे पूरा किया। हे श्री हरि विष्णु, हे जगत के पालनहार, आप इसे स्वीकार कीजिए। कोई भी भूल चूक जाने अनजाने मुझसे हुई हो या मेरे परिवार से हुई हो तो मुझे क्षमा कीजिए। और इस पूजा का, व्रत का या फिर अगर नियम लिया है तो नियम का संपूर्ण और शुभ फल मुझे प्रदान कीजिए। इस प्रकार से आप व्रत को और नियम को समर्पित करते हैं भगवान श्री हरि विष्णु को। और हाँ, जो भक्त अंतिम पाँच दिनों के व्रत करेंगे, किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन कराना चाहिए आपको। मतलब आप चाहें तो पति पत्नी ब्राह्मण दोनों को घर बुलाइए, उन्हें भोजन कराइए। अपनी इच्छा के अनुसार अधिक से अधिक संख्या में ब्राह्मणों को भोजन कराया जा सकता है या फिर किसी एक ब्राह्मण को भी, ब्राह्मण जोड़े को भी भोजन कराया जा सकता है। अगर ऐसा भी ना हो तो ब्राह्मण के निमित्त दान की सामग्री, कच्ची सामग्री निकालकर और किसी मंदिर में किसी पुजारी को या किसी धर्म स्थान में दान कर दीजिए। आप चाहें तो किसी जरूरतमंद को भी दान कर सकते हैं। लेकिन शास्त्रों में कहा गया है कि ब्राह्मणों में भगवान श्री विष्णु का वास माना गया है, मतलब ब्राह्मण विष्णु का स्वरूप माने गए हैं। इसलिए जब हम भगवान श्री विष्णु के निमित्त कोई भी व्रत करते हैं तो उसका दान हम किसी ब्राह्मण को देते हैं। इसके अलावा मतलब किसी ब्राह्मण को दान करने के बाद आप चाहें तो जरूरतमंदों को भी दान कर सकते हैं। और हाँ, अब जैसे कि बहुत से भक्त हैं जो कि कहेंगे कि अगर हम पीरियड्स में हैं तो उस समय में हमें क्या करना चाहिए। देखिए, अगर आप पीरियड्स में हैं तो शुरुआत में अगर आप पीरियड्स में हैं तो आप व्रत शुरू ही मत कीजिए, सिर्फ नियम ले लीजिए कोई सा भी। आप मंत्र सुनने का नियम ले सकते हैं, प्रतिदिन कोई भी मंत्र सुन सकते हैं, कोई भी पाठ सुन सकते हैं मोबाइल पर, या फिर आप प्रतिदिन दान के निमित्त पैसे निकाल कर रख सकते हैं, मतलब अन्न वगैरह दान नहीं कर सकते हैं आप, लेकिन दान के निमित्त प्रतिदिन नियम से कुछ पैसे निकाल कर भी रख सकते हैं। और जब आप शुद्ध हो जाते हैं तो ये दान के पैसे आप किसी मंदिर में दान पेटी में डाल सकते हैं या फिर आप चाहें तो किसी ब्राह्मण को दान कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है आज की वीडियो अधिक मास के अंतिम पाँच दिनों के व्रत से संबंधित, नियम से संबंधित संपूर्ण जानकारी मैंने इसमें शेयर करने की पूरी कोशिश की है। लेकिन फिर भी इसके अलावा अगर आपका कोई भी प्रश्न हो, कुछ भी और जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिए। और हाँ, उम्मीद करती हूँ कि इस चैनल पर अपलोड होने वाली शिव पुराण की कथाएं आप ज़रूर सुनते होंगे। इसके अलावा Ekadashi Kab Hai, Amavasya Kab Hai, ये सारी जानकारी आपको आने वाली वीडियो में मिलने वाली है। तो चैनल से जुड़े रहिए ताकि सभी जानकारी आपको सही समय पर प्राप्त हो सके। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।